हेलो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो Buddhism और Jainism की एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है। इससे पहले की वीडियोस में हम लोगों ने हड़प्पन कल्चर और Vedic Culture को कवर किया था। Later Vedic Period में हम लोगों ने Vedic Culture को पढ़ते हुए देखा था कि Later Vedic Period के दौरान सोसाइटी में four fold social division thoroughly establish हो गया था, जहां पर जन्म के आधार पर लोगों को ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में बांट दिया गया था। इनमें से ब्राह्मण और क्षत्रिय प्रिविलेज क्लासेस थी और आपका जन्म किस क्लास में हुआ है उसके बेसिस पे ये डिसाइड होता था कि आप बड़े होकर क्या करने वाले हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका जन्म ब्राह्मण के यहाँ पर हुआ है तो आप बड़े होकर प्रीस्ट बनोगे या लोगों को वेद पढ़ाओगे। ब्राह्मण होने के काफ़ी सारे फ़ायदे थे। फॉर एग्जाम्पल, बाकी की क्लासेस के लोगों को आपको समय समय पर भोज कराना होता था, दक्षिणा देनी होती थी, यानी बिना कुछ किए भी आपका जीवन मज़े में कट सकता था। उसके ऊपर से ना तो इन्हें टैक्स देने की चिंता थी, ना ही इन्हें किसी भी प्रकार का कोई पनिशमेंट दिया जा सकता था। इसके बाद अगर हम लोग बात करें क्षत्रियों के फंक्शंस की, तो इनका काम था लड़ाइयों में पार्टिसिपेट करना। बेसिकली ये लोग टेरिटरी एक्वायर करने के लिए लड़ाइयाँ लड़ते थे और एक बार टेरिटरी एक्वायर हो जाती थी तो उस पर रूल करते थे। तो ये बेसिकली एक रूलिंग क्लास थी और जिस टेरिटरी में इनका रूल हुआ करता था उस टेरिटरी के लोगों से ये टैक्स वसूलते थे, तो इनकी लाइफ उस टैक्स के बेसिस पर चलती थी। इसके बाद आते हैं वैश्य, जो जनरली एग्रीकल्चर, कैटल रियरिंग और ट्रेड जैसे काम किया करते थे और ये मेनली टैक्स पेइंग क्लास थी। और एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस हो, कैटल रियरिंग हो या ट्रेड हो, इससे ये जो भी पैसा कमाते थे उस पर से भारी भरकम टैक्स क्षत्रियों को दिया करते थे और रूलिंग क्लास इसी टैक्स पर जिंदा थी। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें शूद्रों की, तो शूद्र बेसिकली बाकी के तीन वर्णों के सेवक थे। इनमें से काफ़ी सारे लोग डोमेस्टिक स्लेव्स यानी घर में काम करने वाले नौकर हुआ करते थे। कुछ लोगों को एग्रीकल्चरल स्लेव्स बना के रखा हुआ था। इसके अलावा ये लोग हायर्ड लेबर्स यानी दिहाड़ी मजदूर की तरह भी काम किया करते थे। अब अगर बात करें इन तीनों वर्णों के इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट की, तो ब्राह्मणों को वेद पढ़ना अलाउड भी था और वेद पढ़ाते भी थे। क्षत्रिय भी वेद पढ़ सकते थे और वैश्य वर्ण को ये इजाज़त थी कि वो भी वेद पढ़ सकते हैं, बट शूद्रों को वेद से दूर रखा गया था। वो ना तो वेद को पढ़ सकते थे और जहाँ वेद का पाठ हो रहा है उसके आसपास भी इनको भटकना अलाउड नहीं था। पूरी तरह से ये रेस्ट्रिक्टेड था शूद्रों के लिए। तो इस तरह के सोशल डिवीज़न के कारण सोसाइटी में एक टेंशन सी क्रिएट हो गई थी। शूद्रों को ये सोशल डिवीज़न अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि वो लोग कितने भी टैलेंटेड हो, कितने भी हार्डवर्किंग हो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि बड़े होकर उन्हें बनना तो स्लेव ही है। इसके बाद अगर हम लोग वैश्य वर्ण की बात करें तो वैश्य सोसाइटी के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे थे, लेकिन अल्टीमेटली वो जो भी धन अर्जित कर रहे थे उससे एक बड़ा हिस्सा उन्हें टैक्स के रूप में देना होता था। इसके बावजूद उन्हें वो सोशल स्टेटस नहीं मिल पा रहा था जो कि क्षत्रिय और ब्राह्मणों को मिलता था। तो वैश्य भी इस सोशल डिवीज़न से खुश नहीं थे। और अगर बात करें क्षत्रिय की, तो क्षत्रिय भी इस वर्ण व्यवस्था से खुश नहीं थे। उनका मानना था कि टेरिटरी को जीतने के लिए जान हम अपनी दांव पर लगाएं, उस टेरिटरी पर सब चीज़ें ठीक से चल रही हैं, इसके लिए गुड गवर्नेंस हम दें, लेकिन उसके बावजूद सर्वश्रेष्ठ कौन है? ब्राह्मण। ये कैसे हो सकता है? तो ब्राह्मणों का डोमिनेंस उनको भी पसंद नहीं था और कहा जाता है कि सिक्स सेंचुरी बीसी में क्षत्रियों ने भी ब्राह्मणों के खिलाफ एक प्रोटेस्ट मूवमेंट चलाया, जिसमें उन्होंने कहा कि सिर्फ बर्थ के आधार पर यह तय नहीं हो सकता कि कौन सर्वश्रेष्ठ है। और इस बात का प्रमाण इस चीज़ को भी माना जाता है कि Jainism और Buddhism, जिसके फाउंडर्स खुद क्षत्रिय थे, उन्होंने ब्राह्मणों की अथॉरिटी को चैलेंज किया। तो इससे ये बात क्लियर होती है कि फोर फोल्ड डिवीज़न के कारण सोसाइटी में टेंशन तो बनी ही हुई थी और ये एक बड़ा कारण बना जिसकी वजह से नए रिलीजियस सेक्ट्स ओरिजिनेट होने शुरू हो गए थे। ये बात हो रही है 600 बीसी की। कहा जाता है कि सिक्स सेंचुरी के आसपास 62 रिलीजियस सेक्ट्स ओरिजिनेट हो चुके थे और इन रिलीजियस सेक्ट्स में से जो दो प्रोमिनेंट सेक्ट्स थे वो थे Buddhism और Jainism. तो हमने अभी तक देखा कि four fold division was one of the reason जिसकी वजह से Buddhism और Jainism जैसे Religion ओरिजिनेट हुए। इसके अलावा दो और रीज़न थे जिनकी वजह से Buddhism और Jainism ओरिजिनेट हुए। दूसरा कारण था वो वैदिक प्रैक्टिसेस जो कि नए एग्रीकल्चरल इकोनॉमी में हर्डल बन रहे थे, रुकावट बन रहे थे। और तीसरा कारण ये था कि वैश्य वर्ण की इकोनॉमिक कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट तो हो रहा था, लेकिन उसके अनुसार उनके सोशल स्टेटस में वृद्धि नहीं हो रही थी। तो यहाँ पर जो पहला कारण है उसे ऑलरेडी डिटेल में हम लोग समझ चुके हैं। चलिए बाकी के दो कारणों को भी डिटेल में समझते हैं। देखिए 600 बीसी ये वो समय था जब एग्रीकल्चरल इकोनॉमी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही थी और इसका मुख्य कारण था एक्सटेंसिव यूज़ ऑफ आयरन। हमने Later Vedic Period की वीडियोस में देखा था कि आयरन की खोज और आयरन प्लॉज, इनके कारण एग्रीकल्चर में काफ़ी तेज़ी से इंप्रूवमेंट और डेवलपमेंट देखने को मिला। और अब ये लोग खेतों की जुताई में आयरन प्लॉज के साथ साथ बुलक्स को भी इस्तेमाल कर रहे थे। मगर कैटल सेक्रीफाइस जैसी वैदिक प्रैक्टिसेस इस न्यू एग्रीकल्चरल इकोनॉमी के लिए हर्डल बनी हुई थी। और अब ये आम धारणा बन गई थी कि अगर एग्रीकल्चर इकोनॉमी को स्टेबलाइज करना है तो कैटल सेक्रीफाइस और एनिमल किलिंग को स्टॉप करना होगा। तो ये था Buddhism और Jainism जैसे Religion के ओरिजिनेट होने का दूसरा कारण। अब देखते हैं तीसरा कारण क्या था। तीसरा कारण ये था कि सिक्स सेंचुरी के आसपास नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया में बहुत सारे लार्ज इंडिपेंडेंट किंगडम्स बनने शुरू हो गए थे। इन्हें महाजनपदास कहा गया और इन महाजनपदास में ट्रेड के लिए पंच्ड मार्क कॉइन्स का इस्तेमाल हो रहा था। इससे ट्रेड और कॉमर्स बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहा था और वैश्य वर्ण के लोग जो कि ट्रेड और एग्रीकल्चर में ही इन्वॉल्व हुआ करते थे, उनके धन में वृद्धि होने लग गई। तो धन तो इनके पास आ चुका था, बट सोशल स्टेटस का क्या? क्योंकि सोशल स्टेटस तो अभी भी इनका ब्राह्मण और क्षत्रियों से नीचे ही था। तो इसीलिए ये लोग नए रिलीजियस स्टार्टअप्स को फंड करने के लिए तैयार थे। तो ये भी एक मुख्य कारण बना जिसकी वजह से Jainism और Buddhism जैसे रिलीजन्स का उदय हुआ।
तो ये थी Jainism और Buddhism की एक इंट्रोडक्टरी वीडियो। आगे की वीडियोस में हम लोग Jainism और Buddhism को और डिटेल में कवर करेंगे। Ancient History के सभी वीडियोस की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप Bookstawa App को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इंडियन हिस्ट्री और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.